Hello everyone, welcome back. तो हम VSEPR theory का सेकंड पार्ट कर रहे हैं। यहाँ पर लास्ट लेक्चर में हमने लास्ट में करा था ज्योमेट्रीज। जब लोन पेयर प्रेजेंट नहीं है सेंट्रल एटम पे तो क्या ज्योमेट्रीज होती है, वो हमारी आइडल ज्योमेट्रीज होती है, ठीक है। But due to the presence of lone pairs on central atom क्या हो जाता है, because of the repulsions उनकी जो ज्योमेट्री है वो आइडल ज्योमेट्री से डेविएट होके कुछ और शेप एक्वायर कर लेता है मॉलिक्यूल, ठीक है। तो इसी वजह से हम यहाँ पर पढ़ते हैं डिफरेंट शेप्स और इसी से क्वेश्चन बनते हैं यूजुअली, ठीक है। सो, ये वाला जो चार्ट है इसमें हम पढ़ेंगे शेप या फिर ज्योमेट्री ऑफ मॉलिक्यूल्स या फिर ions with central atom having one और मोर लोन पेयर्स, ठीक है। इसमें हम देखेंगे कि जो सेंट्रल एटम है उसके पास एक या एक से ज़्यादा लोन पेयर्स प्रेजेंट है, उस केस में कैसे करना है। So here is a short trick for you कि जब भी आपको ऐसे मॉलिक्यूल्स या आयंस में जिसमें लोन पेयर्स प्रेजेंट है, ऐसे मॉलिक्यूल्स या आयंस की जब भी शेप लिखनी हो तो लोन पेयर को कंसीडर नहीं करना है वाइल राइटिंग द शेप, ठीक है। अब आपको पता चलेगा मैं क्या कह रही हूँ। जैसे देखो बेसिक से एग्जाम्पल में लेते हैं, बेसिक एग्जाम्पल आ जाता है ए बी टू एल। हम इससे थ्री वाले से स्टार्ट करेंगे क्योंकि लीनियर में तो ऑब्वियसली अगर एक साइड पे लोन पेयर लग गया तो दूसरी साइड पे एक ही बॉन्ड रह जाएगा, ठीक है, वो मीनिंगफुल नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है, इसीलिए हम स्टार्ट करते हैं थ्री वाले से। थ्री क्यों कह रही हूँ मैं, थ्री का मतलब है कि दो बॉन्ड पेयर है, that means दो बॉन्डेड एटम है और एक लोन पेयर प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये कैसे होगा, जैसे आपने थ्री का पढ़ा है, थ्री अगर है, थ्री का मतलब है कि थ्री पोजीशंस है, three positions around a central atom कैसी आती है, वन टू एंड थ्री। इसे हम क्या कहते थे, ट्राइगोनल प्लेनर कहते थे हम, जब लोन पेयर प्रेजेंट नहीं था सेंट्रल एटम पे। जब एक लोन पेयर प्रेजेंट हो गया तो इसका टाइप क्या बना, ये ए बी थ्री से क्या बना, ए बी टू एल। एक बी की जगह हमने यहाँ पर लोन पेयर लगा दिए इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से लोन पेयर लग गया। अब इसका शेप क्या होगा, तो देखो शेप में मैंने आपको बताया है कि लोन पेयर्स को आपको कंसीडर नहीं करना है while writing the shape of a molecule. तो आपको जस्ट क्या करना है, अपना हाथ रख लेना है या फिर फिंगर रख लो उस लोन पेयर पे। अब देखो कौन सी शेप बन रही है, ये कौन सी शेप है, ये है वी शेप, ठीक है। तो शेप ऑफ अ मॉलिक्यूल क्या आ गया, वी शेप, या फिर हम कहते हैं इसे बैंड शेप, ठीक है, बैंड शेप या फिर वी शेप या फिर एंगुलर, कई नाम है, एंगुलर शेप भी इसे लिखते हैं हम, ठीक है। तो इस तरह से हम निकालते हैं शेप ऑफ अ मॉलिक्यूल। आपको लोन पेयर नहीं बताना है। अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक ज्योमेट्री पूछी जाती तो हम कहते हैं ट्राइगोनल प्लेनर, और शेप क्या है, excluding this lone pair, V shape, ठीक है।
वैसे ही यहाँ पर भी करा गया है A B two. A B two में नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर्स कितने हैं? बॉन्ड पेयर्स कौन से होते हैं कि जो बॉन्ड में प्रेजेंट होते हैं, तो यहाँ पर दो बॉन्ड्स दिखाई दे रहे हैं तो टू लिख लेंगे। नंबर ऑफ लोन पेयर कितना है? वन है। और इसे किस तरह से हम अरेंजमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर्स कैसे आती है? ट्रायगोनल प्लेनर आती है अगर आप lone pair plus bond pairs की बात करो, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स है उसमें दोनों ही इंक्लूड होते हैं, तो ट्रायगोनल प्लेनर है। शेप की अगर आप बात करें, वेरी इंपॉर्टेंट, तो इस पर हाथ रख के, फिंगर रख के देखो क्या है, बैंड शेप या फिर हम कहते हैं वी शेप भी लिख सकते हैं, एंगुलर शेप भी लिख सकते हैं। Example is S O two. Example learn करने की ज़रूरत नहीं है, नेक्स्ट लेक्चर में हम बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे किस तरह से मॉलिक्यूल्स की शेप निकाली जाती है। तो ये जस्ट ऐसे ही एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ पर बताया है, बट इसको बिल्कुल लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, हम फाइंड आउट करना सीखेंगे कि किस तरह से हम शेप फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, बहुत आसान होने वाला है। Next is A B three L. A B three L में बॉन्ड पेयर्स थ्री है, लोन पेयर एक है, तो ये किस तरह से आ जाता है, three plus one is four. जब फोर, फोर पोजीशंस आपने लगानी होती थी सेंट्रल एटम के अराउंड, तो कैसे लगाते थे? टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट। टेट्राहेड्रल कैसे बनाते हैं? एक ऊपर, दो साथ में बॉन्ड्स बनाते हैं, एक थर्ड जो फोर्थ बॉन्ड है वो साइड में बना देते हैं। तो ये था टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट, ठीक है। अब इसमें क्या कर दिया, इसमें एक लोन पेयर लगा दिया। अब सिंस जो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होती है वो सिमेट्रिकल होती है और बॉन्ड एंगल्स, अ, कितने होते हैं, 109.5 डिग्रीज होते हैं, तो यहाँ पर किसी भी पोजीशन पे हम लोन पेयर को लगा देंगे। सिंस यहाँ पर इजी रहता है कि टॉप पोजीशन पे लगा दे क्योंकि हमें सिमेट्रिकल शेप नज़र आती है, तो यहाँ पर शेप क्या होगी, शेप देखो इसे हटाकर शेप क्या होगी, यहाँ पर ये काइंड ऑफ पिरामिड बन रहा है, ठीक है, काइंड ऑफ पिरामिड यहाँ पर बन रहा है, तो इसकी शेप होगी ट्राइगोनल पिरामिडल या ओनली पिरामिडल भी कहते हैं, ठीक है, ट्राइगोनल पिरामिडल या only pyramidal. N H three is the example. N H three की जो शेप होती है दैट इज ट्राइगोनल पिरामिडल। तो बेसिक आइडिया इज कि आपको लोन पेयर को बिल्कुल एक्सक्लूड करके देखना है, लोन पेयर को ढक के फिर देखिए कि शेप कौन सी आपको दिखाई दे रही है, ओके। देन इसी कैटेगरी में हम नेक्स्ट टाइप पे आते हैं A B two L two. अगर आपके पास दो बॉन्डेड है और दो लोन पेयर है तो कैसे करोगे, तो वैसे ही टेट्राहेड्रल में ही दो इस तरह से हम लोन पेयर लगा देंगे, ठीक है, दो बॉन्डेड आगे और दो लोन पेयर आगे, और इसका एग्जाम्पल है वाटर। अब कौन सा शेप है, यहाँ पर ढक करके हमने देखा, यहाँ पर शेप, शेप है बेंड, या फिर हम एंगुलर भी लिखते हैं या फिर कई बार हम इसे वी शेप भी लिखते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर ये एग्जाम्पल हो गया। अब नेक्स्ट आता है हमारा कि अगर आपके पास फाइव है, ठीक है, फाइव में क्या होता है, फर्स्ट एग्जाम्पल। अब देखो फाइव अरेंजमेंट कैसे करते हो, एक सेंट्रल एटम है, फाइव जब भी आपको अरेंज करने हुए एटम हो चाहे लोन पेयर हो, दैट मीन्स कि पोजीशन फाइव आपको एक्वायर करनी है, तो सबसे पहले माइंड में आता है TBP arrangement, trigonal bipyramidal arrangement, ठीक है। तो वो कैसी होती है, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया है, ये होती है टीबीपी अरेंजमेंट, जिसमें आप फाइव पोजीशंस पर यहाँ पर प्लेसमेंट कर सकते हो। अब इसके लिए क्या आता है, ये तो था ए बी फाइव जब सारे बॉन्डेड पेयर है, लेकिन अगर लोन पेयर कैसे बता सकते हो आप, इसमें लोन पेयर आ सकता है ए बी फोर और एक लोन पेयर, या फिर A B three L two दो लोन पेयर, या फिर A B A B two and L three, ठीक है। तो ये इसके टाइप हो गए कि किस तरह से आप लोन पेयर्स यहाँ पर लगा सकते हो, एक लोन पेयर लगा सकते हो, दो भी लगा सकते हो, तीन भी लगा सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से हम करेंगे। अब देखो यहाँ पर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आ जाता है। फर्स्ट हम कर देते हैं ए बी फोर एल का, ज़रा एग्जाम्पल लेके करते हैं। अभी आ जाएगा हमारे पास ए बी फोर एल, जिसमें बॉन्डिंग में है पेयर्स फोर और लोन पेयर आपके पास है ओनली वन, ठीक है। अब किस तरह से ये करना है, अब देखो ध्यान से देखो, यहाँ पर आपको एक चीज़ समझने की है, टीबीपी ज्योमेट्री में यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। अब देखो एक आपको प्लेन नज़र आ रहा होगा, ट्राइगोनल बाय पिरामिडल का क्या मतलब है, ट्राइगोनल पे बाय पिरामिडल है। ट्राइगोनल आपका इस तरह का बेस है, उसमें बाय पिरामिडल है, दैट मीन्स दो इस तरह की पोजीशंस है, ठीक है। तो ये दो जो पोजीशंस होती है ऊपर और नीचे वाली, इन पोजीशन को हम कहते हैं एक्सियल पोजीशंस। ये हमेशा ध्यान रखना, ये काम आने वाली चीज़ है, ठीक है। और ये जो तीन आपको बॉन्ड्स नज़र आ रहे हैं इन्हें कहते हैं इक्वेटोरियल, इक्वेटोरियल पोजीशंस। तो एक टीबीपी ज्योमेट्री में दो एक्सियल पोजीशंस होती है और तीन इक्वेटोरियल पोजीशंस होती है ये सब, ठीक है। एंड बॉन्ड एंगल आपको पता है, इनके बीच में इक्वेटोरियल वाले जो बॉन्ड्स है उनके बीच का बॉन्ड एंगल इज 120 डिग्री और ऊपर वाले 90 है, ठीक है। इतनी बात आपको पता है। अब देखो अब क्या है कि यहाँ पर आपको प्लेस करना है एक लोन पेयर। फोर प्लस वन हमें समझ आ गया, we need five position. Five positions का मतलब टीबीपी। अब टीबीपी में ये लोन पेयर कहाँ लगाएंगे, अब आपके पास दो चॉइसेस है कि आप कहाँ लगाओ। देखो ध्यान से, फर्स्ट चॉइस इज कि आप लोन पेयर को यहाँ पर लगा दो, ठीक है।
That means equatorial position पे लगा दो। दूसरी चॉइस है आप इस लोन पेयर को, आप इस लोन पेयर को किसी भी एक्सियल पोजीशन पे इस तरह से लगा दो, ठीक है। तो दो आपके पास चॉइसेस है, एक्सियल की या फिर इक्वेटोरियल की। अब आप बताओ, सोचो ज़रा खुद ही कि दोनों में से कौन सी पोजीशन एक लोन पेयर के लिए करेक्ट होगी। तो, तो देखो जो VSEPR theory हम पढ़ रहे हैं, this is all about the repulsions, कि रिपल्शंस को किस तरह से हम मिनिमाइज कर पाए सो that जो आपका मॉलिक्यूल है वो स्टेबिलिटी अटेन करे, ठीक है, उसकी एनर्जी मिनिमाइज हो जाए। तो पूरा खेल क्या है, रिपल्शंस को लोअर डाउन करने का, ठीक है, मिनिमम रिपल्शन अटेन करने का। तो यहाँ पर भी यही फंडा होगा। अब देखो यहाँ पर पोजीशन क्या है, इक्वेटोरियल पोजीशन पर है, ठीक है। अब यहाँ पर कितनी रिपल्शंस है, क्योंकि ये सारे तो 120 डिग्री है आपस में, लेकिन ये और ये यहाँ पर दो 90 डिग्री पे आपकी lone pair and bond pair repulsions है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो अगर एक्सेल पे ये लगता तो कितनी इसकी रिपल्शंस है, 1 2 3, तीनों के साथ 90 डिग्री पे ही अगर हम देखें तो यहाँ पर 3 lone pair bond pair repulsions है। इसीलिए हम अपने लोन पेयर को कहाँ प्लेस करते हैं, एट इक्वेटोरियल पोजीशन। एक मैं शॉर्ट ट्रिक भी आपको बता दूं, टीबीपी में, टीबीपी में जब भी लोन पेयर आपको प्लेस करना है तो उसे आपको प्लेस करना है एट इक्वेटोरियल पोजीशंस, ठीक है, ये ध्यान रखना। और रीज़न क्या है, रीज़न ये है क्योंकि इसमें एक तो ये है कि 120 डिग्री के ये एंगल्स होते हैं जिसकी वजह से रिपल्शंस मिनिमम हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर इक्वेटोरियल पोजीशन पे ही आपने अपने जो लोन पेयर्स है उनको रखना है, क्योंकि ऐसा करने से जो lone pair and bond pair का रिपल्शंस है, रिपल्शन है वो मिनिमाइज होता है। क्योंकि जैसे यहाँ पर आपने देखा आपके पास दो ही lone pair bond pair repulsion मिल रही है, वेयर एज अगर आप एक्सियल पे रखते तो तीन lone pair bond pair repulsion मिलती, ठीक है। यहाँ रखने का फ़ायदा ये है कि ओनली जो 90 डिग्री पे रिपल्शंस देखने को मिली वो दो ही मिली, इन दोनों की रिपल्शन नहीं देखने को मिली क्योंकि ये 120 पे है। अगर आप एक्सियल पे रखते ऊपर तो यहाँ पर जो ये तीनों बॉन्ड्स है ये 90 डिग्री पे रिपल्शंस देते, ठीक है। इन शॉर्ट अगर बिल्कुल भी एक आइडिया समझ आ गया है और बिल्कुल एक रिजल्ट आपने लर्न करना है तो आप ये कर सकते हो कि टीबीपी में लोन पेयर की प्लेसमेंट होती है इक्वेटोरियल पोजीशन पे, ठीक है। तो यहाँ पर इसे हाईलाइट कर दो कि इक्वेटोरियल पोजीशंस हाईलाइटेड है, लोन पेयर आएगा तो इन्हीं पोजीशन पे आप इसे लगाएंगे। अगर इतना आप ध्यान रख लोगे तो कभी भी क्वेश्चन आप गलत नहीं करोगे, ठीक है। अब देखो समझ आ गई बात टीबीपी की, आगे भी एकदम से आप इसे सॉल्व कर पाओगे अच्छे से, ठीक है।
अब देखो यहाँ पर कैसे करेंगे हम इसे प्लेस, टीबीपी का अरेंजमेंट बना देते हैं। यहाँ पर एक आ जाएगा ए, यहाँ पर बॉन्डेड एटम्स आपने लगा दिए, ठीक है, यहाँ पर भी आपने एक बॉन्डेड एटम लगा दिया, नीचे भी आपने बॉन्डेड एटम लगा दिया और एक लोन पेयर को आपने इस तरह से यहाँ पर प्लेस कर दिया, ठीक है। तो ये प्लेसमेंट होगी। अब क्वेश्चन आता है what is the shape, कि शेप कौन सी होगी। तो शेप के लिए मैंने कहा था कि लोन पेयर को छुपा देना, उसके बाद आपको क्या दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर देखो क्या दिखाई दे रहा है। अगर इस ज्योमेट्री को ज़रा मैं सीधा करूँ तो शायद आपको समझ आ जाएगा। यहाँ पर कुछ इस तरह से बन रहा था, बी ए बी एंड यहाँ पर बी और यहाँ पर भी बी, ठीक है, और यहाँ पर आपके पास लोन पेयर था। अब मैंने कहा कि ये जो लोन पेयर है इसे छुपा के देखना है, इसे हटा दो और देखो कौन सी शेप आ रही है। तो ये हटा दी तो कुछ इस तरह की शेप है, लेकिन इस शेप को अगर हम ज़रा सीधा करें, इस तरह से सीधा करें तो ये क्या दिखाई दे रहा है, क्या ये इस तरह का कोई स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है? ये क्या होता है, बचपन में आपने खेला होगा सी सॉ, ठीक है, सी सॉ है ये, यहाँ पर आप बैठते थे, यहाँ पर आपका फ्रेंड बैठेगा, ठीक है, तो ये सी सॉ यहाँ पर बैठ के सी सॉ आप खेलते थे, ठीक है, ये काइंड ऑफ सी सॉ आपको लग रहा है अरेंजमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, see saw geometry, sorry shape, shape is see saw. और इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट की अगर बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट थी टीबीपी, ठीक है। देखो जो इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट होती है उसमें सब कुछ हम इंक्लूड करते हैं, lone pair and bond pair. तो ये पूरी जो होल इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट थी वो थी टीबीपी, ठीक है। और यहाँ पर जो आपके पास शेप आ रही है that is see saw, ठीक है। और एक इंटरेस्टिंग बात, सी सॉ को अलग से क्या कहते हैं, कई जगह फोल्डेड स्क्वायर करके भी लिखते हैं, ठीक है, तो वो भी सेम है, लेकिन see saw is more popular. तो सी सॉ फोल्डेड स्क्वायर या कई बार डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रॉन भी कहते हैं, क्योंकि वन टू थ्री फोर है ना यहाँ पर बॉन्ड्स, तो चार का कह लेते हैं कि ये काइंड ऑफ डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रॉन है, ठीक है। तो ये चीज़ें आ गई यहाँ पर। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी क्या था, अगर इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट देखिए ऊपर भी टेट्राहेड्रल ही था, ठीक है। तो seesaw is the shape. And यहाँ पर आप क्या एग्जाम्पल लोगे, एग्जाम्पल आ जाएगा एस एफ फोर, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारे पास क्या था, एक लोन पेयर है, अब है दो लोन पेयर, तो क्या कर दोगे, A B three L two. तो यहाँ पर क्या चीज़ें हैं, थ्री बॉन्डेड है और टू लोन पेयर्स आपके पास है। अब दो लोन पेयर्स कैसे लगाए, ये भी एक क्वेश्चन है। अगर डायरेक्टली करोगे तो डायरेक्टली क्या होगा, कि लोन पेयर्स आते हैं इक्वेटोरियल पोजीशंस पे, पर मैं आपको थोड़ा बता देती हूँ कि इक्वेटोरियल पोजीशन पे कैसे लगेगी। अब पॉसिबिलिटी देखो लगने की कैसे लग सकते थे। फर्स्ट पॉसिबिलिटी इज कि ये जो हमारी एक्चुअल पॉसिबिलिटी, एक्चुअल, अ, जो लगते हैं वो क्या है कि इक्वेटोरियल पोजीशन पे दो लोन पेयर इस तरह से लग जाए, ठीक है, और बाकी जगह बॉन्डेड एटम्स इस तरह से हम लगा देंगे, ठीक है। दूसरी पॉसिबिलिटी थी, दूसरी पॉसिबिलिटी थी कि एक लोन पेयर हम एक्सियल, एक्सियल पोजीशन पे लगा दें और दूसरा हम इक्वेटोरियल पे लगा दें, ठीक है। अभी तो दोनों आपने इक्वेटोरियल पे लगाए हैं, अभी एक हमने ऊपर की ओर एक्सियल पे लगा दिया, एक हमने इक्वेटोरियल पे लगा दिया और बाकी जगह हमने इस तरह से पोजीशंस पे बॉन्ड बना दिए, ठीक है। तो ये इस तरह का प्लेनर है। ट्रायगोनल बाय बाई पिरामिडल का क्या मतलब होता है कि जो बेस है उसका वो ट्रायगोनल है और उसके ऊपर नीचे बॉन्ड्स है, ठीक है। तो इस ट्रायगोनल बेस पे हमने इस तरह से लोन पेयर लगा दिए। एक ये पॉसिबिलिटी है। एक तीसरी पॉसिबिलिटी थी, तीसरी पॉसिबिलिटी थी कि ये जो दोनों लोन पेयर्स है उन्हें हम दोनों ही एक्सियल पोजीशन पे लगा देते हैं, ठीक है। वैसे मैंने आपको शॉर्टकट बता दिया है कि टीबीपी में lone pair goes at equatorial positions, लेकिन यहाँ पर समझ के देखते हैं, फिर आप कहोगे कि मैम ने लर्न करना सिखा दिया, रीज़न नहीं दिया। अब आपको मैं रीज़न देती हूँ यहाँ पर ये क्यों पॉसिबल नहीं है, क्यों यही अरेंजमेंट पॉसिबल है, ये नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है तो देखो ड्यू टू रिपल्शंस, ठीक है। कौन सी repulsions? Lone pair bond pair repulsions. अब यहाँ पर आप अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर जो, अ, एंगल है, दिस एंगल इज 120 डिग्री, ठीक है, ये दोनों 120 डिग्री। अब आप कहोगे पर मैम यहाँ तो 180 डिग्री है, तो ये वाला क्यों नहीं किया, ये वाला करना चाहिए था। तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो बॉन्ड पेयर है ये इनके साथ 90 डिग्री पे है। तो जो ये ट्रायंगुलर आपको बेस दिखाई दे रहा है ना, उस पर से ये वाला जो बॉन्ड है और ये नीचे वाले एक्सियल बॉन्ड्स है वो 90 डिग्री पे है, ठीक है। तो 90 डिग्री पे है तो यहाँ पर रिपल्शंस भी है, तो यहाँ पर रिपल्शन है, यहाँ पर भी रिपल्शन है, तो यहाँ पर दो रिपल्शंस है। लेकिन अगर ये वाली अरेंजमेंट हुई तो देखो यहाँ पर कितनी रिपल्शन है, एक ये वाली रिपल्शन है लोन पेयर और बॉन्ड पेयर की, ये वाली भी रिपल्शन है लोन पेयर बॉन्ड पेयर की, इस लोन पेयर बॉन्ड पेयर की भी रिपल्शन है, ठीक है। और अगर यहाँ पर देखोगे तो चलो काउंट कर लेते हैं यहाँ पर कितनी रिपल्शन है इन लोन पेयर बॉन्ड पेयर की। Lone pair bond pair repulsions यहाँ पर 2 है, इसकी इसके साथ होगी और इसकी इसके साथ होगी, ठीक है।
तो इसकी दो रिपल्शंस आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, ऊपर वाले की और दो ही नीचे वाले की आप कर लोगे, ठीक है। तो इस तरह से ये रिपल्शन है। यहाँ पर कितनी आपको रिपल्शंस दिखाई दे रही है, वन टू, ठीक है, टू इसकी होगी और नीचे वाले के साथ कितनी रिपल्शंस है इसकी, एक रिपल्शन नीचे है और साथ वालों की इनकी आपस की कितनी रिपल्शन है, lone pair lone pair repulsion भी यहाँ पर आ जाती है 90 डिग्री पे। अब आप कहोगे यहाँ पर भी तो रिपल्शन है, लेकिन ये 120 डिग्री है, आपको 90 डिग्री में देखना है क्योंकि 90 कम एंगल है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर देखोगे इसकी lone pair bond pair repulsions कितनी है, ऊपर वाले की तीनों बॉन्ड्स के साथ है, ठीक है, नीचे वाले की भी तीनों बॉन्ड्स के साथ है, तो सिक्स रिपल्शंस यहाँ पर आपकी आती है। तो इन शॉर्ट जो ये पहला वाला स्ट्रक्चर्स है इसमें lone pair bond pair repulsions कम है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, इसी वजह से ये वाला स्ट्रक्चर ज़्यादा स्टेबल होता है, तो दो लोन पेयर्स इक्वेटोरियल पोजीशंस पे ही आते हैं और साथ में ये क्या है 120 डिग्री पे है, तो इतना ज़्यादा रिपल्शन ये फील नहीं करते। तो यहाँ पर इसीलिए कहा गया है टीबीपी में जो लोन पेयर्स लगाने हैं वो इक्वेटोरियल पोजीशन पे लगाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लगा देते हैं लोन पेयर्स। तो लोन पेयर्स कैसे लगाएँगे आप, ए यहाँ पर कर लेते हैं और दिस इज़ बी और नीचे भी बी आ जाता है, तो टू लोन पेयर्स आपके यहाँ पर जाते हैं, एक ये हो गया और एक ये हो गया, ठीक है, टू लोन पेयर्स हो गए और यहाँ पर बी आ गया। अब शेप देखो क्या है, शेप इज टी शेप, यहाँ पर आपको टी नज़र आ रहा है तो यहाँ पर आ जाएगा टी शेप, ओके, तो टी शेप है और इसका example C L F three. Next is कि अगर आपके पास थ्री हो, A B, A B two and L three, three lone pairs हो तो कैसे करोगे, बॉन्डेड में टू है, लोन पेयर्स थ्री है, तो थ्री कहाँ है, तीनों ही इक्वेटोरियल पोजीशन पे जाते हैं, वो मोर स्टेबल होती है, तो तीनों ही इक्वेटोरियल पोजीशन पे आप यहाँ पर कर लोगे, ठीक है। तो इस तरह से बी आ जाएगा और यहाँ पर भी बी आ जाएगा और साथ ही में आपके पास यहाँ पर वन टू एंड थ्री, इस तरह से तीन लोन पेयर्स आ जाएंगे। तो यहाँ पर शेप बताओ क्या होगी, शेप होगी लीनियर, क्योंकि इनको हटा के ओनली आपको लीनियर ही स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर लीनियर शेप होगी और example is I three negative, ठीक है। अब चलते हैं सिक्स अरेंजमेंट पर कि अगर एक एटम के अराउंड आपको सिक्स प्लेसेस करने हैं तो क्या होती थी हमारी ज्योमेट्री। अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सारे टीबीपी है, जो इलेक्ट्रॉनिक ज्योमेट्री है that is TBP TBP, okay. अब अगर फाइव करना है, फाइव के लिए क्या कर सकते हैं, ए बी फाइव एल, ठीक है, और दूसरा आ जाता है ए B four L two, ठीक है। इन चीज़ों में देखो ज़रा कि किस तरह से, किस तरह से आप लोन पेयर को यहाँ पर अरेंज कर पा रही हो। यहाँ पर ए बी फाइव एल में फाइव एंड वन हो गया, ठीक है, वन लोन पेयर है। वन लोन पेयर कैसे करोगे, वन लोन पेयर कहाँ जाएगा? अब आपके पास ऑक्टाहेड्रल होता था, ऑक्टाहेड्रल कैसे होता था आपके पास, इस तरह से ऑक्टाहेड्रल अरेंजमेंट आपके पास थी, सारे एंगल्स इसमें क्या होते हैं 90 डिग्री, ये हमने डिस्कस कर लिया है। अब अगर एक लोन पेयर होगा वो कहाँ जाएगा, वो कहीं पर भी जा सकता है, लेकिन हम इन्हीं पोजीशंस पे उन्हें लगाते हैं सो that एक सिमेट्रिकल आपको स्ट्रक्चर मिले, ठीक है, क्योंकि सारी जो रिपल्शंस है वो तो 90 डिग्री की है, तो कहीं पर भी लगाओगे तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर जो ये अरेंजमेंट आती है इसे कहते हैं स्क्वायर पिरामिडल। पिरामिडल क्योंकि ऊपर से पिरामिड टाइप का है, स्क्वायर इसलिए क्योंकि ये बेस इसका स्क्वायर है, तो ये ज्योमेट्री होगी स्क्वायर पिरामिडल। तो इस तरह से हम यहाँ पर बना देते हैं स्क्वायर पिरामिडल कैसे होगा, यहाँ पर one two three four, three four हो गया, और यहाँ पर फिफ्थ पोजीशन पे आप बॉन्डेड एटम लगाओगे, और जो एक लोन पेयर है, एक लोन पेयर कहाँ आएगा, एक लोन पेयर आएगा यहाँ पर, ठीक है। अब देखो क्या ज्योमेट्री बन गई इसकी, इसकी क्या ज्योमेट्री बन गई, एक स्क्वायर बना और साथ में इस तरह से एक पिरामिड बना, तो यहाँ पर बन गया square pyramidal, shape is square pyramidal, ठीक है, स्क्वायर पिरामिडल शेप है, एग्जाम्पल है bromine F three, F five sorry, ठीक है। अब देखो लास्ट में अगर दो लोन पेयर है कैसे करेंगे, तो यहाँ पर फोर एंड टू हो गए, तो दो लोन पेयर कहाँ आएंगे, ऊपर और नीचे आएगी, तो यहाँ पर किस तरह से ज्योमेट्री बन गई, ए, इसके चारों तरफ चार बॉन्डेड एटम्स इस तरह से हम लगा देंगे, बी एंड बी, और दो लोन पेयर्स ऊपर और नीचे हम लगा देंगे, सिमेट्रिकल शेप ही आएगी क्योंकि यहाँ पर आपके पास आ जाएगा स्क्वायर प्लेनर, ठीक है। यहाँ पर इनको हटाने के बाद क्या ज्योमेट्री, क्या शेप आती है आपके पास, स्क्वायर शेप आपके पास आ जाती है स्क्वायर प्लेनर, ठीक है। और example is X E F four. तो इस तरह से हम शेप्स बताते हैं उन मॉलिक्यूल्स या आयंस की जिनके पास सेंट्रल एटम पे एक या एक से ज़्यादा लोन पेयर प्रेजेंट हो। तो इस तरह से हम इन शेप्स को प्रेडिक्ट करते हैं। और यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक ज्योमेट्री है वो है ऑक्टाहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल, ठीक है। तो ये था अबाउट VSEPR theory और उनके मॉलिक्यूल्स की शेप। अब देखो नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं, हम देखेंगे कि किस तरह से लोन पेयर्स निकाले जाते हैं, किस तरह से हम इनकी शेप बताते हैं, हम प्रैक्टिस करने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। एग्जाम्पल्स लेके और उनकी हम शेप प्रेडिक्ट करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, see you.